बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही प्यारा सा नेक डिज़ाइन शेयर करने लगी हूँ। देखें यहाँ पर मैंने जो गहराई रखी है आठ इंच, आप जितना नेक पहनते हो आप उसी हिसाब से रखें। जो गले की चौड़ाई है वो भी मैंने आठ इंच ही रखी है। देखें यहाँ पर मैंने एक इंच के करीब यहाँ पर चौड़ाई में ना स्ट्रिप बना ली है। देखें सिंपल कपड़े पर जो हमारे ट्राउज़र का कपड़ा है उस पर। अब मैंने यहाँ पर देखें निशान मार्क करने हैं जहाँ पर हम एम्ब्रॉयडरी करेंगे। सिंपल धागे से हम एम्ब्रॉयडरी करेंगे, जो हमारी शर्ट में कलर है उसी कलर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तिरछी लाइंस मार्क की हैं और मैंने दो इंच के करीब इसको गैप पर मतलब तीन तीन लाइंस जो है मार्क कर लेनी है कंप्लीट स्ट्रिप पे। ये देखिए मैंने कर ली है कंप्लीट। तो यहाँ पर देखिए मैंने धागा सिंपल ही लिया है और उसके तीन धागे मैंने बनाकर बॉबिन में भर के शटल में लगाकर अटैच कर लिए हैं मशीन में। अब एम्ब्रॉयडरी कर लेंगे उन्हीं लाइंस के ऊपर ऊपर हमें स्टिच लगाना है और इस तरीके से साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा वहाँ से हमें साथ ही चले जाना। बस इसी तरीके से हमने कंप्लीट कर लेना है। देखें साइड से फोल्ड हो जाएगा, बाकी की कंप्लीट कर लूँगी। अब मैं इसके बारे में आपको बताना चाहती हूँ कि आप अगर इस तरीके के नेक बनाते हैं, फोल्डिंग में ज़रूरत पड़ती है हमें ग्लू की, तो ये एंकर ग्लू है, आप इसको इजीली जो है कलर वाली शॉप से बाय कर सकते हैं और ये आपको 180 का पड़ेगा और बहुत ही अच्छा है ये, इसकी थिकनेस भी बहुत अच्छी है और ये नेक बनाने के बहुत ही काम आएगा आपके। और अगर आप दूसरा ग्लू लेते हैं तो वो तकरीबन हमें हंड्रेड की छोटी सी बॉटल मिलती है, तो उसमें बहुत कम होता है ग्लू, तो हम इस तरीके से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए स्ट्रिप मैंने कंप्लीट कर ली है यहाँ पर। अब मैं आपको इसका इस्तेमाल बताती हूँ कि आपने इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना। अगर आप ये लगाकर ऊपर से प्रेस करेंगे तो बहुत ही पक्का काम हो जाएगा, वरना इस तरीके से भी काफ़ी हद तक ये बहुत अच्छा काम करेगा। तो आप मेरी बहनें जो भी स्टिच करती हैं इनको मतलब बाय कर सकती हैं, स्क्रीनशॉट लेकर आप इसको बाय कर लीजिए, बहुत ही काम आने वाली चीज़ है। तो हमारी stitching में ये काफ़ी हेल्पफुल साबित होती है ग्लू जो है। तो देखें इस तरीके से बस मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब देखें मैंने स्ट्रिप को कंप्लीट करने के बाद लेस को भी इस तरीके से देखें अटैच कर लेना है, इसी के ग्लू की मदद से ही इसी तरीके से पेस्ट कर लेना है बस। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगती है तो। अब देखें इस तरीके से ही मैंने लेस को ना स्टिच से नहीं लगाया है, मैंने ग्लू की हेल्प से ही कंप्लीट अपनी स्ट्रिप कर ली है। देखें जब हम इस तरीके से देखें ग्लू से काम करते हैं तो हमारी जो मतलब नेक जो है ना स्ट्रिप जब बनाएं या कुछ भी वो बहुत ही नीट बनता है। अगर हम सिलाई से यही लेस अटैच करते तो स्ट्रिप पर डबल ट्रिपल सिलाई आनी थी, तो नीटनेस हमारे जो है नेक पर बिल्कुल भी नहीं आनी थी, इसीलिए मैंने ग्लू की हेल्प से ये काम किया है। और यहाँ पर आपने जब ये नेक पर अटैच करनी है तो आपने उस साइड से पहले अटैच करना स्टार्ट करनी है, क्योंकि हमें पहले उस साइड की लेकर आनी थी स्ट्रिप। यहाँ पर मैं भूल गई थी, पहले मैंने इस साइड स्टिच लगा लिया, फिर थोड़ा सा मैंने जो है रिमूव कर लिया था स्टिच को और मैंने उस साइड से पहले कंप्लीट किया है, क्योंकि हमें जब हम इस साइड की स्ट्रिप को लेकर जाएंगे तो उसको नीचे दबा देना है हमने, तो पहले हमें उस साइड से लगाना चाहिए था। तो बस इस तरीके से देखें बिल्कुल नेक के साथ साथ ही हमें स्टिच लगाते आना है। तो ये देखें इस तरीके से हमने जहाँ पर मतलब इसको कंप्लीट करना है नेक को, ये देखें मैंने दरमियान में निशान मार्क कर लिया है। शर्ट का दरमियान हमें निशान मार्क ज़रूर करना है ताकि हमारी जो स्ट्रिप है ना बिल्कुल स्ट्रेट जाए। ये देखें दूसरी साइड से भी स्टिच लगा लूँगी। देखें अब एक ही स्टिच में ये काम हो गया है। अगर हमने ग्लू की हेल्प से ये जो है लेस ना अटैच की होती तो फिर ये हमारी डबल डबल ट्रिपल ट्रिपल जो है सिलाइयाँ ऊपर आनी थी और बिल्कुल भी नीट नहीं बनना था। लास्ट में मैं आपको फाइनल लुक शर्ट की दिखाऊंगी, बहुत ही प्यारी और जो है नीट हमारे जो है नेक डिज़ाइन रेडी होगा, शर्ट कंप्लीट भी नीट होगी हमारी। ये देखें इस तरीके से बस यहाँ पर हमने इस स्ट्रिप को दरमियान में जो हमने निशान मार्क किया था उसी के ऊपर ऊपर लेकर आना है। लेस को यहाँ से थोड़ा सा कट कर लेना है ताकि जो है स्ट्रिप को फोल्ड करने में मुश्किल ना हो। देखें इस तरीके से बस लेस बहुत प्यारी सी है। अब देखें यहाँ पर मैंने स्टिच लगा लिया है। अब इस साइड से भी मैं जो है बाहर की साइड स्टिच लगा लूँगी। बहुत ही प्यारा सा नेक डिज़ाइन हमारा रेडी हो जाएगा। आप ग्लू ज़रूर लीजिएगा, वो बहुत ही अच्छी है। ये देखें इस तरीके से। तो यहाँ पर हमारी शर्ट का नेक जो है कंप्लीट है। अब मैं आपको फाइनल लुक भी दिखाऊंगी। देखें कितना नीट बना है हमारा नेक डिज़ाइन। तो अब आप शर्ट की फाइनल लुक चेक कर लीजिए, बहुत ही प्यारी सी और क्यूट सी है। और देखें नेक कितना नीट बना है। अगर आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। देखें ये मैंने फिनिशिंग पट्टी के साथ चौक्स दामन पर जो है लेस अटैच की थी, स्लीव पर भी मैंने गुम सिलाई में लेस लगाई है। अल्लाह हाफिज़।